जो मिसिंग का इन्वेस्टिगेशन है वो हमारे स्पेशल ब्रांच के ऑफिसर है ए पी सानप, उनको मैंने दे दिया था और उन्होंने पिताजी का स्टेटमेंट वापस पूछताछ किया था। उसके बाद में जो लड़की मिसिंग उसका मोबाइल डिटेल्स, जो आफताब लड़का उसका मोबाइल डिटेल्स, बैंक स्टेटमेंट्स, उसका बचपन का जो दोस्त है लक्ष्मण नाडर उसके स्टेटमेंट, ये सब रिकॉर्ड किया था और उसका पूरा स्टडी करके हमें ऐसा लगा कि जो लड़की और ये आफताब कम से कम ढाई साल से साथ में रहते हैं और वो लड़की अचानक मई महीने से मिसिंग है, उसका मोबाइल बंद है, उसका फेसबुक अकाउंट, व्हाट्सएप अकाउंट बंद है।
हम्म। हम्म।
तो हिसाब से हमने वो लड़के को भी एक बार बुलाया था, एक दो बार बुलाया था, उसका भी स्टेटमेंट रिकॉर्ड किया था।
हम्म।
उसका जो पूछताछ, उसका स्टेटमेंट, लक्ष्मण का स्टेटमेंट, मोबाइल डिटेल्स जो भी सब स्टडी किया था, हमें लगा कि ये किधर ना किधर वो लड़का, लड़के का, लड़के का कुछ ना किधर ना किधर घातपात हो सकता है, ऐसा हमें डाउट आया था।
फॉल्ट है। आफताब के पिताजी का भी आप लोगों ने स्टेटमेंट यहाँ पर रिकॉर्ड किया था, उसमें क्या जानकारी मिली?
पिताजी को बुलाया था लेकिन उसका स्टेटमेंट रिकॉर्ड नहीं, नहीं किया था हमने, उसको बुलाया था, उनके इसके बारे में कुछ जानकारी नहीं थी।
नहीं किया। उनको पता ही जानकारी थी कि गलत ऐसा नहीं थी। आ, सर ये भी जानूंगी मैं कि छः तारीख को मामला आपके सामने आता है, बारह तारीख को केस रजिस्टर होता है, छब्बीस तारीख का वक्त होता है कि जब यहाँ पुलिस थाने में आफताब का स्टेटमेंट रिकॉर्ड किया जाता है। और अब फिलहाल ये भी खबर आ रही है कि चौवन हज़ार रुपये जो हैं वो ट्रांजैक्शन ऑनलाइन के ज़रिए भी हुए हैं, एटीएम कार्ड भी यूज़ किया गया है। तो ये मॉनिटरी ट्रेल क्या है, यहाँ पर आपका शक कैसे गहराया?
नहीं, हमने बैंक डिटेल्स निकाला है लड़की का, लेकिन उसमें ऐसा है कि अठारह तारीख, अठारह मई को एक बार पचास हज़ार, एक बार चार हज़ार, ऐसा दो बार ट्रांजेक्शन हुआ है।
और इसमें आप लोगों ने ट्राई किया कि ये कब हुआ, क्योंकि उस वक्त तो बताया जा रहा था कि फ़ोन भी लड़की का स्विच ऑफ था, बातचीत नहीं थी। आफताब का पहला स्टेटमेंट यही कहता है।
हाँ, फ़ोन तो बंद था उसका, मई महीने से फ़ोन बंद है, लेकिन बैंक डिटेल्स जो है उसमें दिखा रहा है ट्रांजेक्शन हुआ है करके।
ओके सर, ये भी एक सवाल हमारा साफ तौर पर है, क्योंकि पुलिस आपकी जो है पालघर की, उसके जांच के दायरे पर दिल्ली की पुलिस का जांच का दायरा जो है वो आगे एक्सपांड हो रहा है। प्राइमरी रिपोर्ट आप ही लोगों की है, तो क्या ये नहीं कहना गलत होगा कि कहीं ना कहीं अगर हमने थोड़ी और तेज़ी रखी होती, क्योंकि फ़िलहाल आफताब की जो फैमिली है वो मिसिंग बताई जा रही है, अनट्रेसेबल बताई जा रही है।
नहीं, उसमें हमने तो तेज़ी से किया है। देखो, एक तो लड़के के पिताजी ने दिल्ली जाके कंप्लेंट देना चाहिए था, हमारे पास आरजी दी, हमने सो मोटो मिसिंग दाखिल किया।
जी।
मिसिंग का जो इन्वेस्टिगेशन हमने प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन किया था और हमें किधर ना किधर डाउट लग रहा था कि भाई जब मोबाइल अगर मिसिंग, सॉरी मोबाइल बंद है, अकाउंट बंद है, लड़की का खो गया, लड़की है बचपन के दोस्त से हमेशा कॉन्टैक्ट, लड़की कॉन्टैक्ट नहीं कर रही है, तो वो हिसाब से हमने जब भी हमें डाउट लगा तो हमें तुरंत हमने जो भी इन्वेस्टिगेशन ट्रांसफ़र किया था, बल्कि हमारा ऑफिसर खुद, हमारा जो स्पेशल ऑफिसर है, हमारा टीम स्पेशल भेज दिया था, वहाँ जाके भी हमारे ऑफिसर ने उधर मोबाइल डिटेल्स और उसका एड्रेस के बारे में वेरिफिकेशन करके वहाँ के सीनियर लोग को, सीनियर ऑफिसर को ब्रीफ किया था और उसकी लोकल पुलिस वहाँ की और अपना महाराष्ट्र पुलिस, दोनों पुलिस ज्वाइंटली उधर जाके वो एड्रेस पे जाके वेरीफाई करके लड़के को वहाँ से लेके आई और वो पूछताछ भी ज्वाइंटली किया है।
बिल्कुल।
तभी जाके वो पिताजी को बॉम्बे से बुला के उसका एफ आई आर दर्ज किया और उसमें आगे इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं वो लोग।
ओके सर, एक मैं आखिरी सवाल आपसे लेना चाहूँगी कि यहाँ पर जब सवाल उठ रहे हैं फिलहाल थोड़ी बहुत जांच पर भी, दिल्ली में भी, क्योंकि हमने देखा कि अब जाकर कंफर्म हो पाया कि जो रीढ़ की हड्डियां मिली है वो उसी मृतक लड़की की है। और फिलहाल यहाँ पर ये सवाल है कि जब लड़के का परिवार वसई में ही था, एक हफ्ते पहले भी उसके पिताजी सोसाइटी के कुछ मेंबर्स को मिले हैं जो हम लोगों से बातचीत हुई है, तो वो अब अनट्रेसेबल कैसे हो गए? क्या पूरी अरेस्ट के बाद पुलिस ने जांच की या परिवार के ऊपर नजर रखने की कोशिश की?
नहीं, उसके बारे में ऐसा नहीं बोल सकता है क्योंकि जब भी हमने बुलाया तब लड़का लड़ जो आफताब था उसका पिताजी आए थे। अब उसके बाद में अभी छः चार पाँच दिन से लोग बोल रहे गए, लेकिन उसके बारे में मैं नहीं बोल सकता क्योंकि ऐसा कुछ नहीं लगता है मुझे।
आप लोग मतलब ट्रैक ट्रैक करने की कोशिश करेंगे या नहीं करेंगे?
अगर दिल्ली पुलिस की ज़रूरत पड़े तो हम उनको सहयोग करेंगे।
ठीक है, इसमें आगे अगर मैं समझना चाहूँ कि आपके पुलिस दायरे में कुछ और बचता है जांच करने के लिए, क्योंकि कई सारे दोस्त हैं अब सामने आ रहे हैं, स्टेटमेंट दे रहे हैं, आप लोगों ने भी कई लोगों का स्टेटमेंट दिया, सस्पिशियस कब हुआ ये पूरा मामला?
सस्पिशियस इस बात के लिए हुआ कि ये अक्टूबर 2019 से वो रहते थे, लिव एंड रिलेशन दोनों रहते थे, कम से कम ढाई साल लिव लिव रिलेशन रहते थे। बाद में वो नॉर्थ में चले गए और जो उनका खास बचपन का दोस्त था वो लड़की का, लक्ष्मण नाडर, उससे लड़की हमेशा बातचीत करती थी। मई महीने से उसका बाद में कभी कांटेक्ट नहीं हुआ और जो एनालिसिस किया उसमें भी उसका कांटेक्ट किधर हुआ नहीं और वो मोबाइल बंद था, तभी तो हमें डाउट हुआ था।
सर आपको नहीं लगता, एक ये मेरा एज अ रिपोर्टर सवाल है आपसे कि आपको ऐसा नहीं लगा कि जब आप लोगों को शक हुआ तो आप ही लोगों को आफताब को ट्रेस कर लेना चाहिए था, अरेस्ट कर लेना चाहिए था, पूरी कर्टसी अब दिल्ली पुलिस के पास चली गई है?
वो फाइंड आउट करने तो हमने आफताब को बुलाया था, तो बोला कि हमें डाउट लगा तभी तो हमने ट्रांसफ़र किया इन्वेस्टिगेशन।
हम्म। आपको लेकिन क्रेडिट मिल सकता था कहीं ना कहीं उसको अरेस्ट करके इस पूरी मर्डर मिस्ट्री को सॉल्व करने का। बट फिलहाल यहाँ पर साफ तौर पर पालघर पुलिस का ये कहना है जी, उनका साफ कहना है कि उन्होंने वक्त पर केस को रजिस्टर किया, उन्हें जब शक गहराया तो उन्होंने मामला बाकायदा ना सिर्फ दिल्ली पुलिस को ट्रांसफ़र किया बल्कि उनकी खुद की टीम ने इसे एक जॉइंट ऑपरेशन के तहत इन्वेस्टिगेट किया, जिसका असर ये है कि आज आफताब जेल की सलाखों के पीछे है।
अरे मैडम, आपको सुमोटो का मीनिंग समझाना है तो फिर आपको क्या जवाब दूंगा?
नितिन के साथ शिवानी मिश्रा, टाइम्स नाउ के लिए पालघर से।